Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.5 से क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। Pick out the solution from the values given in the bracket next to each equation. यहाँ कुछ इक्वेशंस दे रखी हैं और इनके सामने ही कुछ वैल्यूज दे रखी है। इन वैल्यूज के अंदर से आपको इस इक्वेशन का सॉल्यूशन पता करना है। It means जैसे यहाँ 5m is equal to sixty equation दे रखी है, यहाँ ये चार वैल्यूज दे रखी है 10, 5, 12 और 15। इन चार में से कोई एक ऐसा नंबर होगा जिसे हम यहाँ m की जगह रखेंगे तो आंसर 60 आ जाएगा। वो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा, वो आपको पता करना है। Show that the other values do not satisfy the equation. और ये भी शो कीजिए कि बाकी की जो वैल्यूज होंगी ना वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करेंगी। तो इस बात से ये पता चलता है कि एक इक्वेशन को सेटिस्फाई करने के लिए सिर्फ एक ही वैल्यू होती है, बाकी किसी और वैल्यू से वो इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं होती है। चलिए ए पार्ट से हम शुरू करते हैं। पहली इक्वेशन है five m is equal to sixty. ये चार वैल्यूज दे रखी है 10, 5, 12 और 15। बारी बारी से इनको m की जगह पुट करेंगे और देखेंगे कि आंसर 60 कहाँ पे आ रहा है। तो पहले 10 को ही लेते हैं, तो हम लिखेंगे put m is equal to ten. तो मुझे लेफ्ट हैंड साइड लेनी है क्योंकि variable मेरा लेफ्ट साइड के अंदर है, तो मैं लेफ्ट हैंड साइड लूंगा। ये है यहाँ पे 5m और m की जगह ही मेरे को यहाँ 10 पुट करना है। तो 5 टेन जार हो गया है 50। अब 50 जो है 60 के बराबर नहीं आया है। It means 50 is not equal to right hand side, बराबर नहीं आया। It means ये जो 10 है वो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। अब पुट करते हैं हम 5 को, तो लिखेंगे put m is equal to 5। तो लेफ्ट हैंड साइड ही मेरे को लेनी है, ये है 5 और m की जगह पे 5 पुट करना है। 5 फाइव जार हो गया है 25। यहाँ 25 आया है लेफ्ट साइड में, लेकिन राइट साइड में 60 है, तो ये तो बराबर नहीं है। It means 25 is not equal to right hand side. तो 5 भी इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। अब लेते हैं 12 को, तो लिखेंगे put m is equal to 12। तो लेफ्ट हैंड साइड को लेना है और ये है हमारा 5 और m की जगह पे पुट करेंगे 12। तो चिपके हुए हैं तो 12 फाइव जार हो गया है 60। अब लेफ्ट साइड में 60 आया है और राइट में भी 60 है, यानी ये तो बराबर है। तो left hand side is equal to right hand side. तो ये जो 12 है ये इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। तो सॉल्यूशन तो हमें मिल गया है। पहले हम सॉल्यूशन ही लिख देते हैं कि जो सॉल्यूशन है वो है m is equal to twelve. तो ये तो हमें मिल गया।
अब क्योंकि हमें यह भी दिखाना है कि जो बाकी की वैल्यूज हैं वो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है, तो हमें इस 15 को भी पुट करके दिखाना पड़ेगा। तो अब ले लेते हैं हम put m is equal to 15। तो लेफ्ट हैंड साइड लेना है, लेफ्ट हैंड साइड में 5m लिखा हुआ है, ये 5m की जगह 15 पुट करना है। 15 को 5 से मल्टीप्लाई किया तो 75 आ गया। अब लेफ्ट में 75 और राइट में 60 है, तो ये तो बराबर नहीं है। It means 75 is not equal to right hand side, यानी 15 भी जो है इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं है। तो इस तरह से आपको ये सारे पार्ट्स करने हैं। मैंने इस वीडियो में ए पार्ट किया है, नेक्स्ट पार्ट हम बी, जो बी पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। क्वेश्चन खत्म।